नमस्कार दोस्तों, welcome you all again to our channel. और हम इस लेक्चर सीरीज में आगे बढ़ते हुए, जो कि UPSC Mains Answerwriting की लेक्चर सीरीज है, हमारा अगला टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, that is industrial disasters in India and to be very specific chemical disasters. हम सब जानते हैं विशाखापट्टनम वाइजैग में स्टायरीन गैस, उसके साथ क्या हुआ, वहां पे किस तरीके का एक्सप्लोजन हुआ, जिसको कि आप इस इंडिविजुअल वीडियो के थ्रू अच्छे से समझ सकते हो कि वहां पे पर्टिकुलरली क्या हुआ था विशाखापट्टनम में। मैं यहां पे आपके साथ डिस्कस करूंगा माइंड मैप कि अगर केमिकल डिजास्टर या इंडस्ट्रियल डिजास्टर इन इंडिया पे एक सवाल आता है तो how we can solve this with the help of this mind map. सबसे पहले इंट्रोडक्टरी पार्ट देखते हैं कि industrial accidents not only in India but elsewhere in the world also it constitute a major problem. हमारे यहाँ पे रिसेंट में आप कोट कर सकते हो जैसे Bhopal gas tragedy, of course बहुत रिसेंट पे नहीं है, but then too it's a very tragic disaster which happened in India. Then Neyveli हम सब जानते हैं और विशाखापट्टनम। तो दोस्तों होता कुछ यूं है कि भोपाल गैस ट्रेजेडी जब होती है, अच्छा ये क्वेश्चन उठाते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए भोपाल गैस ट्रेजेडी कब हुई थी और वहां से कौन सी गैस लीक हुई थी, ठीक है। और सिर्फ साइनाइड मत लिखना, सॉरी आंसर बता दिया, बाकी फिर भी पूरी गैस का नाम लिखना, ठीक है। गवर्नमेंट ने इसके बाद दोस्तों बहुत से लॉज पास करना चालू किए, जैसे Bhopal gas leak processing of claims act pass किया गया, जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट ने खुद से पावर ले ली कि अब वो जितने भी क्लेम्स आएंगे, जो भी इससे अफेक्ट हुआ है उसको सिक्योर करेगी और स्पीडली और इक्विटेबल बेसिस पे इसको रिजॉल्व करने की कोशिश की जाएगी। तो यहां पे आप इस तरीके से ये लिख सकते हो पहला। दूसरा, Environment प्रोटेक्शन एक्ट 1986 में पास किया गया। तो अब आप एक चीज तो समझ गए होंगे कि 1986 से पहले की बात कर रहे हैं अपन, क्योंकि भोपाल गैस लीक की बात कर रहे हैं। तो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट पास किया जाता है। यहां पे भी सेंट्रल गवर्नमेंट पावर ले लेती है, जिसमें कि वो बोलती है कि Environment के जो मेजर्स है उसको सेट करेगी स्टैंडर्ड्स को कि इंडस्ट्रियल यूनिट्स कितना Environment को नुकसान पहुंचा सकती है और किस तरीके से उसको रेगुलेट किया जाएगा। यहाँ पे ये पावर सेंट्रल गवर्नमेंट ले लेती है with the help of this environmental protection act 1986। यहाँ पे आप ये कोट करोगे। फिर आप कोट करोगे नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल को बनाया जाता है। तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल 2010, जहां पे इसको मैंडेट दिया जाता है कि ये सारे केसेस को डिस्पोज करेगी जो भी एनवायरमेंटल प्रिजर्वेशन और फॉरेस्ट कंजर्वेशन से रिलेटेड है, in effective and expeditious manner. Effective का मतलब तो आप सब जानते हो, एक्सपीडिशियस जल्दी होना। इसके बाद आता है एक और लॉ पास किया जाता है 1991 में। बाद में बोल रहा हूं मैं, आप नंबरिंग खुद से कर लेना यार दोस्त, इतना तो मान रहा हूं, जैसे 1991 2010 के पहले आया ईयर तो हम समझते हैं। तो पब्लिक लायबिलिटी इंश्योरेंस एक्ट 1991 में लाया जाता है।
जो भी अफेक्टेड लोग हैं उनका इंश्योरेंस बेसिकली इस एक्ट के थ्रू किया जाता है। फिर National Environment Appellate Authority Act 1997 pass किया जाता है। इसमें अपील्स सुनी जाती हैं अगेन जो अफेक्टेड लोग हैं, रिगार्डलेस कि वो इंसिडेंट किस एरिया में हुआ है। जैसे कि मान लो National Environment Appellate Authority Act के थ्रू कोई अथॉरिटी दिल्ली में बैठी है, अब इंसिडेंट कहीं भी हुआ हो, ये अपीलेट अथॉरिटी इस अपील को जो भी अफेक्टेड पर्सन है उसको सुनेगी। तो इस तरीके के एक्ट्स लाके बेसिकली क्या करने की कोशिश की गई दोस्तों कि जो अफेक्टेड लोग हैं उनके ग्रीवेंसेस को सुनने की कोशिश की गई, उनको कंपेंसेशन दिलाने की कोशिश की गई। इस कंपेंसेशन को दिलाने के लिए स्पीडी प्रोसेस की प्रोसेस को बनाया गया, जिसके लिए इन सब चीजों का एस्टेब्लिशमेंट किया गया। तो आपको जरूर ऐसा दिमाग में आ रहा होगा कि इसका डाटा अगर मिल जाता तो, तो ये रहा आपके सामने। अभी तक दोस्तों अगर मैं मेजर एक्सीडेंट हजार्ड की बात करूं तो 1861 हो चुके हैं और नियर अबाउट ये फैले हुए हैं 301 डिस्ट्रिक्ट में across 25 states and union territories. National Disaster Management Authority के हिसाब से रिसेंट पास्ट की अगर बात करें तो 130 सिग्निफिकेंट केमिकल एक्सीडेंट्स हो चुके हैं हमारे यहाँ पे, जिसमें मोर देन 259 डेथ, डेथ्स हो चुकी हैं और 560 से भी ऊपर मेजर इंजुरीज हो चुकी हैं। अब बात करते हैं थोड़ी सी लायबिलिटी पे। लायबिलिटी क्या होती है? लायबिलिटी दो तरीके से होती है, एक होती है स्ट्रिक्ट लायबिलिटी, एक होती है एब्सोल्यूट लायबिलिटी। पहले स्ट्रिक्ट पे बात करते हैं। यहां पे दोस्तों कोई भी कंपनी जो होती है वो पहले बच जाया करती थी, क्योंकि वो ये बोल देती थी, जैसे मान लो कोई गैस लीक हो गई, कोई भी हजार्डस सब्सटेंस अगर लीक हो गया कंपनी से, तो वो कंपेंसेशन नहीं देती थी। Company is not liable and need not pay compensation. वो बोल देती थी कि एक्ट ऑफ गॉड है, मतलब इसमें हमारी गलती नहीं है, ये एक्ट ऑफ गॉड की वजह से हुआ है। मगर अब इसको चेंज करके एब्सोल्यूट लायबिलिटी पे डाल दिया गया है, मतलब कि अब कंपनी को मैंडेटरी कर दिया गया है कि उनको कंपेंसेशन देना ही पड़ेगा, भले ही वो डिजास्टर उनकी नेग्लिजेंस के कारण हुआ हो या ना हुआ हो। अगर उनकी कंपनी में से गैस निकली है तो आपको कंपेंसेशन देना है, जिस कारण से कि सेक्शन 17 नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल में चेंज किया गया और इसी के द्वारा नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल को मैंडेट दिया गया कि वो इस एब्सोल्यूट लायबिलिटी को इंप्लीमेंट करें या अप्लाई करें। तो उम्मीद करता हूं आप समझ गए। इस आंसर को लिखते हुए आपको पूरे टाइम ध्यान रखना है स्टेक होल्डर्स के बारे में। स्टेक होल्डर यहां पे बेसिकली हमको चार देखने को मिलेंगे। एक होंगे वर्कर जो कंपनी में काम कर रहे हैं, एक होंगी गवर्नमेंट जो इन कंपनीज को लाइसेंस इशू करती है, एक होगी खुद कंपनी जहां पे ये एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करती है, लोगों को वेजेस देती है, जिस कारण से हमारी जीडीपी चलती है, और फोर्थ होंगे होम जो नियर बाय लोग रहते हैं किसी इंडस्ट्री के। अब हम ये देखने की कोशिश करते हैं कि इन स्टेक होल्डर्स में ये लोग कहां-कहां गलती करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उन वर्कर्स की जो कंपनी में काम करते हैं।
बहुत बार ऐसा देखा गया है कि वो सेफ्टी रूल्स को डिसोबे करते हैं, नहीं मानते, पीपी किट्स को नहीं पहनते। हमने देखा है इनफैक्ट जहां पे मैं काम करता था मेरी कंपनी में लोग हेलमेट नहीं पहनते थे, फर्नेस पे काम कर रहे हैं हेलमेट नहीं पहन रहे हैं, ग्लव्स नहीं पहन रहे हैं, इनअटेंटिव रहते हैं, ट्रेनिंग सेशंस को अटेंड ना करना, कैंटीन में जाके बैठ जाना, ये वर्कर्स के पार्ट पे गलत होता है। फिर होम्स की बात करते हैं जो नियर बाय लोग रहते हैं। क्या होता है दोस्तों, हमारे पास में जो इंडस्ट्री चल रही है उसका नेचर क्या है लोगों को वही पता नहीं होता, जिस कारण से कि उनको यह पता नहीं होता कि अगर किसी दिन कोई मेजर आउटब्रेक हो गया तो हम क्या करें। जैसा विशाखापट्टनम में हुआ, भागना था दूसरी तरफ, लोग कंपनी की तरफ भागने लगे, गैस लीक होती रही, लोग कंपनी की तरफ भागते रहे। ठीक है, फिर बात करते हैं कंपनी की। अब दोस्तों क्या होता है, कभी-कभी जो कंपनीज होती हैं वो खुद सेफ्टी प्रोटोकॉल्स को फॉलो नहीं करती हैं। हालांकि इनके लिए इंस्पेक्शन किए जाते हैं, but again we all know this is India. इसी के साथ में जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी चाहिए हाउस होल्ड या हाउस जो नियर बाय लोग हैं, होम्स जैसा मैंने एच लिखा हुआ है, उनको प्रोवाइड नहीं करती कंपनी। साथ ही जो स्टोरिंग और हैंडलिंग है हजार्डस मटेरियल की, ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर में ज्यादा देखने को मिलती है हमारे यहाँ। तो इस कारण से ये आउटब्रेक जब भी होते हैं हमको बहुत मेजर प्रॉब्लम होती है। फिर बात करते हैं आखिरी में गवर्नमेंट। गवर्नमेंट दोस्तों ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पे बहुत ध्यान दे रही है, आपको पता होगा। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में हमारी करंट रैंकिंग क्या है, नीचे कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता दो। इसी के साथ जो इंडस्ट्रियल रेगुलेशंस हैं लगातार उसको रिलैक्सेशन किया जा रहा है ताकि इंडस्ट्री ज्यादा से ज्यादा स्टैब्लिश हो, ज्यादा से ज्यादा हमारे यहाँ वेजेस लोगों तक पहुंचे, एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो। जिस कारण से कि बहुत बार इन रूल्स को रिलैक्स करने के कारण यहाँ पे कंपनियों से लापरवाही हो जाती है। साथ ही हम ये भी जानते हैं हमारे यहाँ एनक्रोचमेंट की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। हम ये जानते हैं कि हमारे यहाँ जो लोग हैं वो इंडस्ट्रीज के पास की लैंड को एनक्रोच कर लेते हैं, इलीगली रहना इस तरीके से बोल सकते हो आप, जिस कारण से अगेन ये मेजर जब आउटब्रेक होते हैं तो बहुत सारी लाइफ लॉस्ट हो जाती हैं। आखिरी में बात करते हैं वे फॉरवर्ड अब क्या कर सकते हैं। दोस्तों ऐसे इंडस्ट्रियल जोन्स को हम जोनिंग आउट कर सकते हैं ताकि इन पे विशेष ध्यान दिया जा सके। डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान बनाया जा सकता है। इस डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान को जो बना है इसका रेगुलर अपडेशन करना चाहिए हमें लोकल इंस्टीट्यूशंस के साथ में, ताकि जो भी फेरबदल लोकल लेवल पे, ग्रास रूट लेवल पे हो रहे हैं उसको चेंज किया जा सके। हम बफर जोन्स क्रिएट कर सकते हैं। इंटर एजेंसी, जब डिजास्टर मैनेजमेंट होता है तो जो इंटर एजेंसी काम करती है उनका कोऑर्डिनेशन बढ़ा सकते हैं। इंडस्ट्रियल सेफ्टी पे ध्यान देना चाहिए, गाइडलाइंस को स्ट्रिक्ट अधर करना चाहिए, रूल्स एंड लॉज को पर्टिकुलरली हमको फॉलो करवाने के लिए कंटिन्यूसली इन इंडस्ट्रीज में इंस्पेक्शन करवाना चाहिए। तो दोस्तों this is all about industrial disaster and chemical disasters in India. उम्मीद करता हूं आपको लेक्चर बहुत अच्छा लगा होगा। अगर हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Also stay tune with me for the future lectures. In the end keep shining, have a good day.